इसे 7 किσω थे रखते हैं और्जब फ्यूलिटेंग्स को लेवल में सिलेंडर के लाव से अबोग होगता है इसे निचे से और उसके अबर फ्यूलिट एकर रखता हुआ है लेवल के लेवल से नीचे है यहां पर फ्यूल इंजेक्शन पॉंप है और फ्यूल फीड पॉंप है वो दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग है इhtि एंजेक्शन फंप होता है जो फ्यूल वो हाई प्रेशर डेलपकर करके उसको इंजिन सिलेंडर पे अदर बेज़ताहै लेकिन हम फ्यूल-फीड फंप की की help से जो two weeks furniture फ्यूल इंजेक्शन सब्रेज़ती हैं इस फ्यूल फ्यूल पॉम्थ से ही यह उसको फ्यूल इड़़्ज़न पॉंप तक डेज़ते हैं नावी फ्यूल फील फ्यूल वांक कैसे करता है गया यहाँ पर जो के हैं यहांक को यहां पर करने करना काम तरूक श्रू फ़िशाफ हुम कैसे रोटेट करने एक दो शरथे केला रे तुरू समय hop grad junior आपको 파वर को यूज वार कर लेते हैं स्प्रिंग रोडेट VC आथा थएर्चिहअई वीर्प्ल open और रोडेट का इसbn क beim सब्सक्राइब आएगे फो पुछ करेंगे डाउन्वार्ड की तरफ को पुछ करेंगे तरफ जिसकी वजह जो प्रेशर वाल लगेगा तो प्रेशर वाल ओपन हो जाएगी और जो यहां से प्रेशर जिसका डेवलप होँ यहां पर इस प्रेशर चैंपर में प्रेशर करते गाएं जब कैम की नई पोजिशन आएगी तो उस टाइम पर जो प्लेंजर होने की कोशिश करेगा अट टाइम प्लेंजर स्प्रिंग हैं को उपर आने के लिए अट टाइम क्या होगा कि यहां पर क्या होगा कि जो यह सक्षेण वाल मौ अपन ओगी टैंक से जिए वह यहां पर आना अश्टार्ट हो जयाएका फिर क्या होगा कि जो मैंटेर जाएगी जो प्रेशर ओपर हो जाएगी जो प्रेशर कर दिया जाएगा यह प्रोशेस्ट रीपीट होता ही रहेगा दूटो दी रोडेशन ओप्रीक है यहां पर कुछ लीकेज फ्यूल प्लेंजर से लीकेज करके इस वारे कोर्षन कर जाता है जिसको उन्वाइट की घूप तो यहां पर जो भी लिकेश करके जो प्यूल आता है उसको बेस्ट होने से बचाने के लिए हम दुबारा से फियूल टैंक पर भेज देते हैं हमेशे याद रखना कि लिएक्षिन अलग अलग होते हैं एक हाई प्रेश्र होता है और यह लो प्रेशर होता है जो फ्यूल हुग्षा उसका प्रेशर इंग्रीज करना है और हमें इस लोड पर इतने फ्यूल की रिवार्मेंट है और अमें हाई रोड़ पर जातल स्फ्योidad करेंगा कि ज्यादा रोड के लिए ज़्यादा soul P और उसी मीटर कंटिटी को आगे इंजन सीलेंडर पर धेज़ेगा मिन्स यहां कितने क्वांटिटी चाहीए को इंजन सीलेंडर हमें और क्या काम मिलता है कि हमें किस टाइम पर संड करना और प्यूल को श्चक करना यहां पर इस वे के थ्रू जो हाई प्रेशर फ्यूल होगा उसको हम इंजेक्टर के पास देचेंगे यहां पर यहां पर यहां पर इसके अंदर एक सिलेंड्रिकल प्लंजर ऐसे प्रोकेट करता है इसके फ्यूल फीड़ फ्यूल है इस बैलर में एंटर करेंगा इस इस फिल पोड़ के तूर जो एक्स्टर फ्यूल है उसको यहां से निकाल दिया जाएगा और दोबारा से फ्यूल टैंक पर भेज़ दिया जाएगा तो यहां पर यौन कांझ किया है कि जो यह प्लेंट बढ़्लनेकल का है और ओर जो प्लेंशिय। करने हैं जो कैम है उसको रोटेट कराने का काम हम इंजन शाफ्ट के हल्प से कर रहे हैं इंजन शाफ्ट से पावर पहले कैम शाफ्ट पर आएगी तुर सब गियर मेकैनिजम और कैम शाफ्ट के उपर इस प्लेस्ट तो यहां पर जैसे ही कैम की पोजिशन चेंज होगी उसी क यहां से कुछ मैटीरियल ऐसे रिमुव करा हुआ है यहां पर खाली है आप इसको ज़्यादा डिटेल में यहां पर देख सकते हैं यहां पर शो किया हुआ है यहां से यहां से तोड़ा सा मीन्स मैटीरियल काटा हुआ है और इस ऑसो यहां से कटा हुआ है यहां यहां पर यह वर कैसे करता है जोगी टाउन मायर पोजिशन पे होगा तो इनलेट और तो दोनों उनकावर्ड होंगे तो at that time जो fuel feed pump से जो fuel आएगा inlet cord के दुरू यहाँ पर फिलोना start करतेगा fill होना start करतेगा means यहाँ पर आना start करतेगा लिगे हमें पता है कि यहाँ पर एक helical group कटा हुआ है जा जाए है तो इतने पोर्शन में यहां सी आएगा और यहां रखना मससम धूने हला करें यहां पर कर देगा मिथ लेगा यहां वाले फोर्चरणे पर हो जाएगा तो यहां पर अध़े मतमतित्र बजिशन कर देगा में तो जब कैम की रोटेशन होगी, तो दूद इक टाइम ऐसा आएगा कि इनलेट पोर्ट और बंद हो जाएगे, दोनों कवर्ड हो जाएगे, तो यहाँ पर फ्यूल है, वो प्रेस होना चालू हो जाएगा, जैसे प्लंजर अप आएगा, तो यह भी बंद है, यहाँ पर हो जाएगा, और तूल का अगर प्रेस्ट अपीज होगा तो वालू के ऊप उपर एक प्रेशर लगाएगा, तो दिलीवरी बंद हो जाएगी, इसकेमे जैसे जो यहाँ से ओपनीग है, वो ईपन हो जाएगी और जो प्रेसरा आइस यह प्रेसर अभाइगा में पहुछा द आएगा तब तो कोई प्रोब्लम नहीं है लेंगी जैसे ही यह पर क्वार्ट्ट में आएगा हुआ है तो जैसे को निकलना चालो हो जाएगा और जिसको को जो दूबार से में बेज देंगे इती ताइम यहां पर प्रेशर का सदेंड ड्रोक होता है जिसकी वज़े से जो delivery वान है वो नीचे आ जाती है अंडर दी action of the spring spring की वज़े से तर्स बेज़े दिए और जो injector को सपलाई की जा रहा थी वो स्टोक हो यहां पर हमें कितना फ्यूल भेजना है इंसाइड इंजन सिलेंडर वो डिपैंड कर रहा है कि इसके कॉंटेक्ट में कब आता है अगर बहुत पहले ही कॉंटेक्ट में आ गया तो पहले ही कि जो सारा फ्यूल इंजक्टर के दूब भार निकलना चालों हो जाएगा और अगर फ्यूल बाद में आएगा थोड़े टाइम बात आएगा तो फाफी टाइम तक वो घ्यादा फ्यूल इंजक्टर के दूब भेज दिया जाएगा इस डिपैंड कर रहा है कि इस टाइम पर परवार करने परती है तो जाएगा डालट करने होथे तो मीजिस के अंदर में ट्रीव के कौवांटिटी जादा बेजने करते हैं और अगर ऐंगे ऑपर ज़ादा में कवांटिटन के उपर क्रम करने हैै तो हमारे यहां पर रिकॉर्ए posting के के बहुत टाइम बाद आएगी तो उस टाइम पर हमारे रिक्वार्मेंट यही रहेगी कि जो विलिकल गुरू है वो स्पील पोर्ट के साथ में कॉंटक्ट पर जल्दी ना आए तो उस टाइम पर अगर जल्दी कॉंटक्ट में आए जाएगा तो सारा फ्यूट के दूर निक साथ में कब आएगा अगर लो लोड है जो इंजन है उसको लेस्ट पावर डेवलप करनी है तो यहां से जल्दी निकल जाएगा थोड़ा ही वेजर जाएगा तो यहां पर इस पील पोर्ट के साथ में जो हिलिकल गुरू है कैसे होता है यहां पर एक अर्जमेंट लगा हुआ है रैक यदि इस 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 पीजिते हुए रहे हैं तो उसके रहे चल्ट करेंगा तो यहां पर पिए और और पीञा नियुक्ट रहे हैं जैसे ही यह रैक ऐसे रहेगा तो उसके को रिस तो यहां पर चिंटीत करें दो कि यहां पर एसे करेंगा यहां पर यह रोडेशं सब्सक्तरव कर सकते कहा इसकाWhen और यहां पर रोटेट भी कर सकता है और उसकी रोटेशन डिपैड करती है कि रैक की कितनी मुवमेंट हुई है अकोडिंग तो रैक मुवमेंट यहां पर प्लेंजर भी कितना रोटेट होगा वह हम डिसाइड करेंगे इंजन के ऊपर ज्यादा लोड पड़ा हुआ है इंजन के ऊपर हमें ज्यादा फ्यूल भीज़ना पड़ेगा तो जो पोजिशन होगी यहां पर जैसे ही यह प्लेंजर आप जाएगा तो जब यह वाले पोजिशन जब यहां पर आएगी तब जाकर इलिकल गुर्व और स्पिल पोर्ड कनेक्ट होंगे तब सारा फ्यूल बाहर बिलेगा जब मीडियम लोड आएगा मीडियम लोड चुका है और जो कटा वह वह पुछ ऐसे है तो यहां पर आएगा जिसकी वज़े से सारा फिल बाहर निकाल दिया जाएगा नाव जब लोड के टाइम पर कंडिशन से लोड के टाइम पर हमें फिल के रिक्वार्मेंट भी करना है तो यहां पर इस फूर लोड कंडिशन के टाइम पर हमें प्रेंजर को फड़ा और रोटेट करवाया हुआ है तो यहां पर यह जो कटा हुआ है वह बहुत जल्दी कोंटेक्ट में आज आता है इसकी वज़े से सारा कुछ फ्यूल चला जाता है और एक्स्ट्रा फ्यूल इस फिल कोड़ के तूर इंसाइड दा पंच अब सिद्धन तो कि आता है तो वहां पर कंप्रेस ही पाता है लोग सेमार्व्ण पंचल जाता है लुल बाहर है। जो तो उस कंडिशन पर जो इंडिकर गुरू है वो इन लाइन वह तो दर स्पिर्पोर्ट अधाइन जो प्रैशर जो अंदर डेल अपर वह गया नहीं जिसके वज़े से डिलिवरी वाद ओपन भोगी नहीं और सारा का सारा की बहार निकाई जाए तो इस डिफ्रेंट रोड कंडिशन मिन्स अगर इंजन के उपर लोड बढ़ जाता है लोड बढ़ने की वजह से इंजन की स्पीड हो जाती है और जैसे इंजन की स्पीड बढ़ जाती है जिसकी वजह से फलक्ट्वेशन आती है इंसाइड इंजन सिलेंडर इसी चीज को अवेड करने के लिए हमें पर गवर्नर का यूज करना पड़ता है गवर्नर क्या काम करता है कि जैसे ही लोड़ बढ़ेगा तो जिसकी वजह से कि अगर उस टाइम पर हम ज्यादा दें तो क्या होगा कि ज्यादा आनली प्रोडूस होगी जिसकी विजए से जो स्पीज डिग्रीज होने की कोशिश करते की वहीं स्पीड बढ़ जाएगी जितनी स्पीड हमें चाहिए वह हम अटेन कर सकते हैं अगर इंजन की जो शाफ्ट है वहाँ पर लोड कम हो जाए तो इंजन की स्पीड बढ़ जाए लेकिन अट टाइम हमें क्या पढ़ना पड़ेगा कि फ्यूल की सपनाई को कट कर देना पड़ेगा जिसकी वजए से शाफ्ट की जो स्पीड थी जो आर्प चेंज करता रहा है तो यह रैक इस प्लंजर को ऐसी पॉजीशन पर ले आएगा कि जाना फ्यूल एंटर करें अगर इंजन के वपर लोड कम है तो यहां पर यह रैक इस प्लंजर को इस पॉजीशन पर ले आएगा कि फ्यूल की Entry कम हो और जाता सजाता जो फ्यूल है वो से बाहर निकल जाए तो यहाँ पर जो पोषिशना सेज हो रही है वो बहुत्य है फो ग्रैक और फ्यूल गयुद ॉरी और आप को हम विद्दर फो गवर्नार से कंट्रोल कर रहे हैं तो इस सीज अवर फ्यूल प्रिग्टर का प्रेक्स